हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class tenth democratic politics second का पार्ट फोर जो थे हम लोग डिस्कस कर रहे थे, मतलब चैप्टर फोर डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हम लोग आज पढ़ने वाले हैं COMMUNALISM के बारे में। तो जैसा कि यहाँ पर बताया गया है कि प्रॉब्लम तब स्टार्ट होती है जब हम लोग एक नेशन को एक पर्टिकुलर रिलीजन के साथ जोड़ देते हैं कि हाँ इस इस नेशन का रिलीजन जो है वो हिंदुइज़्म है, बुद्धिज़्म है, जैनिज़्म है वगैरह वगैरह। उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करनी पड़ती हैं। जैसे कि एग्जांपल अगर हम लोग बात करें चैप्टर थ्री में आप लोग पढ़ के आए हो नॉर्दर्न आयरलैंड के बारे में, कैथोलिक्स प्रोटेस्टेंट्स थे वहाँ पर, है ना। तो वहाँ पर डेंजर देखने को मिला, वहाँ पे ख़तरा देखने को मिला, क्योंकि वहाँ पे नेशनलिज्म के मतलब उस नेशनलिज्म को ख़तरा था। तो ये जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा पेचीदा हो जाती है, बहुत ज़्यादा एक्यूट हो जाती है जब रिलीजन को पॉलिटिक्स में एक्सप्रेस किया जाता है। उसकी वजह से पार्टीशन भी हो सकता है और एक रिलीजन जो है उसको इन्हांस करने के लिए उसके कुछ फॉलोवर्स जो हैं वो कुछ इस तरह की पाइटेड मतलब कुछ इस तरह की बातें करते, कुछ इस तरह के गड्ढे खोद देते कि जो दूसरे रिलीजन होते हैं उनके लिए कुछ क्रिटिकल सिचुएशंस जो है वो मतलब फेस करनी पड़ती हैं उन्हें। उसके बाद हम लोग ये बोल सकते हैं, कुछ लोगों का ये भी बिलीफ है कि एक रिलीजन जो है वो हमेशा तब मतलब सुपीरियरिटी गेन करता है जब उसको बताया जाता है कि हाँ हम लोग हिंदू रिलीजन से बिलोंग करते हैं, तो हिंदू रिलीजन जो है वो सभी रिलीजन से ज़्यादा हायर पोजीशन पे है, तो बाकी वाले जितने भी रिलीजन होते हैं वो सभी लोअर रिलीजन मतलब लोअर लेवल पर होते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर बताया गया है, जब डिमांड्स को पूरा करने की बात आती है तो एक ही रिलीजियस ग्रुप की डिमांड्स को फुलफ़िल किया जाता है, और जब एक रिलीजियस ग्रुप की डिमांड को फुलफ़िल किया जाता है तो बाकी वाली जो कम्युनिटीज़ होती हैं, बाकी वाले जो ग्रुप्स होते हैं वो उन रूल्स एंड रेगुलेशंस को अपोज़ करते हैं। और कहा जाता है कि एक अगर किसी स्टेट में पावर गेन करी जाती है तो उसमें क्या होता है कि अपनी पावर को इस्टेब्लिश करने के लिए, उसमें डोमिनेशन लाने के लिए, कहने का मतलब है एक हेजमन बनने के लिए या एक पूरा पूरी तरह से कंट्रोल करने के लिए एक रिलीजन जो है वो क्या करता है, पूरी भागडोर अपने हाथ में ले लेता है उस स्टेट की, उस मतलब कंट्री या फिर हम लोग बोल सकते हैं एक पर्टिकुलर सोसाइटी भी हो सकती है। तो बाकी वाले जितने भी रिलीजन्स होते हैं उनको सप्रेस कर दिया जाता है, that means कि उनको दबा दिया जाता है। इससे हम लोगों को ये पता चलते चलता है कि रिलीजन में भी पॉलिटिक्स का, सॉरी पॉलिटिक्स में भी रिलीजन का यूज़ करा जाता है, उसको एक्सप्रेस किया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है कम्युनल पॉलिटिक्स जो है वो किस पर बेस्ड है, एक ऐसा आइडिया है जो कि क्या है, सोशल कम्युनिटी का मेन प्रिंसिपल है जिसको रिलीजन कहा जाता है, ठीक है। अब ये जो कम्युनल पॉलिटिक्स क्या आ गई जिसमें हम लोग रिलीजन को पॉलिटिक्स के साथ जोड़ते हैं, तो COMMUNALISM क्या हो गया कि जब रिलीजियस पर्सपेक्टिव को पॉलिटिक्स में इंसर्ट किया जाएगा, एक पर्टिकुलर फीलिंग उसके साथ जुड़ जाएगी, एक पर्टिकुलर थिंकिंग उसके साथ जुड़ जाएगी, तो हम लोग उसे COMMUNALISM कहेंगे, ठीक है। और उसके बाद ये जो फॉलोवर्स होते हैं एक पर्टिकुलर रिलीजन के, तो वो कहीं ना कहीं क्या करते हैं, वो एक ऑब्वियस है कि वो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से भी बिलोंग करेंगे, ठीक है। तो अब ये जो फंडामेंटल इंटरेस्ट होता है वो तो ऑलमोस्ट सभी का सेम ही होता है, है ना। नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया एक अगर कोई भी मतलब डिफरेंस है तो वो कम्युनिटी लाइफ के लिए एक हम लोग बोल सकते हैं इररिलेवेंट कंटेंट भी हो सकता है, या कुछ भी किसी भी तरह की ऐसी चीज़ जो बिल्कुल भी कम्युनिटी लाइफ को हार्म कर सकती है, ठीक है। और यहाँ पर यह बताया गया है कि कुछ लोग तो इस चीज़ को ये फॉलो करते हैं कि डिफरेंट रिलीजन्स जो हैं उनका यही मानना है कि हम लोगों को क्या करना है, अपने रिलीजन को सुपीरियरिटी गेन करवानी है और दूसरे जो हैं उनको सेम जो मतलब एक और चीज़ एग्जांपल बता दूँ, जैसे मान लीजिए हिंदू रिलीजन जो है अगर हम लोग पूरे वर्ल्ड की बात करें तो उसमें भी डाइवर्सिफिकेशन आएगा, उसमें भी डिवीज़न होगा। जैसे अगर हम लोग कंट्री वाइज बात करें, जो इंडिया के मतलब इंडिया से बिलोंग करते होंगे उनको इंडियन हिंदूज़ कहा जाएगा, मतलब एक पर्टिकुलर कम्युनिटी उसके साथ जुड़ गई, लेकिन वो तो एक रिलीजन से बिलोंग करते हैं ना सभी लोग, कम्युनिटी अलग होगी उनकी। कहने का ही मतलब है रिलीजन हर जगह पर सिमिलर होता है, लेकिन कम्युनिटी बेसिस उनमें डिफरेंसेस आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है अगर फॉलोवर्स जो हैं वो डिफरेंट रिलीजन्स को सेलिब्रेट करें, अलग-अलग कम्युनैलिटीज़ होंगी वहाँ पर, कॉमन, अ, मतलब राइट्स एंड रिचुअल्स को सेलिब्रेट करेंगे, तो वो अपने रिलीजन को ज़्यादा सुपरफिशियल बनाएँगे, इमेरिटल बनाएँगे और दूसरे रिलीजन्स को बिल्कुल भी हम लोग बोल सकते हैं उनको इम्पोर्टेंस नहीं देंगे। इसकी वजह से क्या होगा, जो भी मतलब, अ, जब किसी भी सेक्शन का इंटरेस्ट फुलफिल नहीं होगा, इसकी वजह से क्या होगा, सोसाइटी में कन्फ्लिक्ट्स होंगे और जब यही कन्फ्लिक्ट्स आगे मतलब ब्रॉडर सेंस में चलते जाएँगे तो इससे क्या होगा, बहुत बड़ी रिवॉल्ट्स हो सकती हैं, सिविल वॉर भी हो सकती है, वॉटेवर इस तरह की चीज़ें फेस करनी पड़ सकती हैं। और एक एक्सट्रीम फॉर्म है COMMUNALISM की, जिसमें क्या होता है, एक प्रॉपर बिलीफ होता है, जिसमें लोगों का ये सोचना होता है कि हम लोग एक पर्टिकुलर रिलीजन से बिलोंग करते हैं और वही रिलीजन जो है वो स-, मतलब सबसे हायर रैंक पर है और बाकी वाले जितने भी रिलीजन्स हैं, जो डिफरेंट रिलीजन्स हैं, उनके जैसे मतलब इक्वल राइट्स, सिंपल अगर हम लोग बात करें ना तो जितने भी रिलीजन्स होते हैं उनको इक्वल राइट्स, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो बिल्कुल भी नहीं दी जाती हैं, ठीक है, एक पर्टिकुलर नेशन में। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है एक ही रिलीजन जो है वो डोमिनेट करता है और बाकी वाले रिलीजन जो है उनको सप्रेस कर दिया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है कि ये एक फंडामेंटल बिलीफ है जो कि फ्ला हो रहा है, that means कि जो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और उसमें ये बताया गया है कि ये जो लोग हैं वो एक रिलीजन को ही नहीं मानते हैं, इवन कि उनके मतलब कुछ इंटरेस्ट जो हैं वो भी सेम होते हैं, उनके एस्पिरेशंस जो हैं वो भी मतलब सेम ही होते हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। हर एक का अपना रोल है, हर एक रिलीजन की अपनी पोजीशन है, अपनी आइडेंटिटी है, ठीक है। बहुत सारी वॉइसेस जो हैं उनको कम्युनिटी के अंदर ही दबा दिया जाता है जस्ट because क्योंकि वहाँ पर एक ही रिलीजन जो है वो मतलब क्या करता है, कंट्रोल करता है अदर रिलीजन्स को। और बहुत सारी वॉइसेस जो हैं उनको तो सुना भी नहीं जाता, उनके पास तो कोई राइट भी नहीं होता है कि वो अपनी पॉइंट ऑफ व्यू को एक्सप्रेस तक कर सकें। और इवन यहाँ पर बहुत सारे अटैम्प्ट्स भी करे गए इन फॉलोवर्स के द्वारा जो रिलीजन अपने रिलीजन को मतलब बहुत ज़्यादा आगे स्प्रेड करना चाहते थे, उन्होंने बहुत सारी मूवमेंट्स भी चलाई और इवन कि उन्होंने क्या किया, अपने रिलीजन को मतलब सुपीरियर बना दिया और दूसरे रिलीजन्स को सप्रेस कर दिया, उनकी वॉइसेस को सप्रेस कर दिया, जिसकी वजह से हम लोग ये बोल सकते हैं कि कुछ एक पर्टिकुलर कम्युनिटी में मेजॉरिटी पॉपुलेशन जो थी उनको सप्रेस कर दिया जाता था। तो नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया COMMUNALISM के वेरियस फॉर्म्स हैं जो कि पॉलिटिक्स में वर्किंग में आते हैं। तो आज हम लोग सिर्फ दो को ही डिस्कस करेंगे, बाकी वाले हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर बताया गया है एक कॉमन एक्सप्रेशन जो है वो COMMUNALISM का एवरीडे बिलीफ भी हो सकता है कि वो किस तरह से लोग सोच रहे हैं, जो वो रूटीन वर्क करते हैं, रिलीजियस जो उनके बिलीफ हैं, जो उनका फेथ है कि हाँ हम लोग इस रिलीजियस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, हमारा रिलीजन सबसे ऊपर है और बाकी वाला रिलीजन जो है वो मतलब हमारे आगे कुछ भी नहीं है। और ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट या फिर हम लोग कॉमन, अ, बोल सकते हैं डिफरेंस है जिस जो कि मैक्सिमम टाइम हम लोगों ने नोटिस किया कि फेल होता है, लेकिन आज भी हम लोग उसमें बिलीव करते हैं कि कहीं ना कहीं ऐसा है कि एक रिलीजन जो है वो दूसरे रिलीजन्स को सप्रेस करता है। तो नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया है एक कम्युनल माइंड जो है उसमें एक ही चीज़ की क्वेस्ट होती है, एक ही चीज़ का लालच होता है, उसको पॉलिटिकली डोमिनेट होना होता है, मतलब चेयर होल्ड करनी होती है, चाहे वो एक रिलीजियस कम्युनिटी के अकॉर्डिंगली ही उसको क्यों ना गेन करें। और बहुत सारे यहाँ पर ये बताया गया है कि मेजॉरिटी कम्युनिटी से अगर उसको सीट्स गेन हो जाती हैं तो वो एक मेजॉरिटेरियन डोमिनेंस गेन कर लेता है, जिसमें मेजॉरिटी पॉपुलेशन जो है उसके कंट्रोल में होती है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर बताया गया जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है वो बेचारी उसको ऑप्रेस कर दिया, मतलब सप्रेस कर दिया जाता है, उसकी डिज़ायर्स जो हैं उनको बिल्कुल भी फुलफ़िल नहीं किया जाता, जो उनकी डिमांड्स होती हैं, एस्पिरेशंस होती है, उनको फुलफ़िल नहीं किया जाता, जिसकी वजह से ये जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं वो प्रोटेस्ट करते हैं और एक सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट की डिमांड करते हैं। I think it's enough for today. Thanks for listening and stay blessed always.